जंगल में शेर का जंगली जानवरों का शिकार एक सामान्य घटना है क्योंकि शेर शिकारी होते हैं और जंगली जानवर उनके भोजन के स्रोतों में से एक है शेर कुशल शिकारी होते हैं और अपने शिकार को पकड़ने के लिए कई तरह के हतकंडे अपनाते हैं जिसमें पीछा करना और घात लगाना शामिल है वाइल्ड बीस्ट का शिकार करते समय, शेर अकसर जुन से किसी एक जानवर को अलग करने की कोशिश करते हैं और अपने शक्तिशाली जबडों और पंजों का इस्तमाल करके उसे नीचे लाने के लिए पीछे या बगल से हमला करते हैं एक बार वाइल्ड बीस्ट पकड़े जाने के बाद शेर जानवर का दम घुटने के लिए अपने दान्तों का इस्तमाल करेगा या उसकी गर्दन काटकर घातत प्रहार करेगा हालांकि शेर का शिकार एक क्रूर और हिंसक प्रक्रिया हो सकती है यह पारिस्थिती की तंत्र का एक स्वाभाविक हिस्सा है और खाद्य श्रिंखला को संतुलित करने में मदद करता है शेर सामाजिक प्राणी है और अक्सर समूहों में शिकार करते हैं जिने गौर्फ के रूप में जाना जाता है शेर सुबह और शाम के समय सबसे अधिक सक्रिय होते हैं जब उनका शिकार भी सबसे अधिक सक्रिय होता है इसे क्रीपस्कुलर अवधी के रूप में जाना जाता है सिर्फ वाइल्ड बीस्ट ही शेरों का शिकार नहीं होते है वाइल्ड बीस्ट के अलावा शेर कई तरह के जानवरों का भी शिकार करते हैं जिनमें जेब्रा, गजेल, ब्रिगा और बड़े जानवर जैसे भैंस और जिराफ शामिल है। शेरों के कई शारिरिक अनकुलन होते हैं, जो उन्हें शिकारियों के रूप में अपनी भूमी का निभाने में मदद करते हैं। उनके पास मजबूत पैर और जब्डे, शिकार को पकड़ने के लिए तेज पंजे और दौडने के लिए मजबूत मास पेशिया होती है। उनके पास उतकरिष्ट दृष्टी और श्रवन के साथ गहरी इंद्रियां हैं, जो उन्हें अपने शिकार को दूर से पहचानने और ट्राक करने की अनुमती देती हैं। जबकि शेर का शिकार भोजन प्राप करने की एक सफल रणनीती हो सकती हैं, इसमें जोखिम भी होते हैं। शेर शिकार के दौरान घायल या मारे जा सकते हैं, और अगर उनका शिकार भागने में सफल हो जाता है, तो शेर भूखे रह सकते हैं। शेरों को सर्वोच्य शिकारी माना जाता है, जिसका अर्थ है कि वे खाद्य श्रिंखला के शीर्ष पर हैं और उनके स्वयम के कुछ प्राकृतिक शिकारी है हालां की वे अन्य बड़े शिकारियों जैसे हाइना और मगरमच से भोजन और शेत्र के लिए प्रतिसपर्धा का सामना करते हैं शेर का शिकार करना एक जोखिम भरा व्यवहार हो सकता है, क्योंकि यह शेर को अपने शिकार से चोट पहुचाने के लिए उजागर करता है उदाहरन के लिए Will Beasts हमला होने पर अपना बचाव करने के लिए जाने जाते हैं और अपने तेज सींगों का उप्योग करके अपने हमलावरों को मारने की कोशिश कर सकते हैं अपने शिकार से विचलित होने पर शेरों पर अन्मय शिकारियों द्वारा भी हमला किया जा सकता है शेर अकेले जानवर नहीं है जो जंगली जानवरों का शिकार करते हैं अन्य शिकारी, जैसे चीता, तेंदुवा और लकडबग्घा भी जंगली हिरन का शिकार करते हैं और भोजन के लिए शेरों के साथ प्रतिसपरधा कर सकते हैं। अफ्रीका के कुछ हिस्सों में शेरों को आवास के नुकसान, अवैद शिकार और मनुश्यों के साथ संधर्ष का खत्रा है। ये कारक शिकार और भोजन तक पहुँचने की उनकी क्षमता को प्रभावित कर सकते हैं और शेरों की आबादी में गिरावट में योगदान कर सकत हैं। अईई की हिरन प्रवासी जानवर हैं और भोजन और प्रजन के मैदानों के बीच लंबी दूरी के प्रवास के लिए जाने जाते हैं। इन प्रवासन में बड़ी संख्या में वन्यजीव शामिल हो सकते हैं और यहां देखने के लिए एक प्रभावशाली द्रिशे ह शेर, चीता, तेंदुआ और लकडबग्य सहित कई शिकारियों के लिए, वाइल्ड बीस सबसे फुर्तीले या तेज चलने वाले जानवर नहीं है, लेकिन हमला होने पर वे अपना बचाव करने में सक्षम है, उनके पास तेज सींग है और वे शिकारियों को रोकने के लिए प्रभावी ढंग से उनका उप्योग करने में सक्षम है, वाइल्ड बीस्ट विभिन्न प्रकार के आवासों में पाए जाते हैं, जिनमें सवाना, घास के मैदान और वुड्लेंड्स शामिल है, वे सीमित पानी और भोजन वाले क्षेत्रों में जीवित रहने में सक्षम है और विभिन्न परिस्थितियों के अरुकूल होने में सक्षम है।